हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा php कोड से रिलेटेड 215 tutorial है और इस वीडियो कोर्स में आप एक नया फीचर सीखने वाले हैं PDO का, जिसका नाम है transaction. तो ये सबसे पहले समझते हैं कि transaction का मतलब क्या होता है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसको हम PDO के अंदर कैसे यूज कर सकते हैं। देखिए, जैसे कि आपको मालूम ही होगा कि हमारे पास तीन अलग-अलग तरीके की सीक्वल की कमांड्स आती हैं, एक है इंसर्ट, अपडेट और डिलीट। इन तीनों की हेल्प से ही हम किसी भी डेटाबेस के अंदर चेंजेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है कि जो भी हम इसके अंदर चेंजेस करते हैं, देखिए जैसे अगर हमने कोई डाटा इंसर्ट किया है या अपडेट किया है या डिलीट किया है, वो परमानेंट सेव कैसे रहता है। आपने खुद भी नोट किया होगा कि अगर हम एक बार डेटाबेस के अंदर कोई नई एंट्री भी कर लेते हैं, उसके बाद अगर हम अगले दिन आके डेटाबेस चेक करें तो उसके अंदर वो डाटा की एंट्री जो है वो परमानेंट सेव रहती है। तो ये सब कैसे होता है? इसके पीछे हमारे पास डेटाबेस के अंदर एक फीचर होता है जिसे हम कहते हैं ऑटो commit. और जो ऑटो commit होता है उसकी बाय डिफॉल्ट जो वैल्यू होती है वो होती है ऑन। ऑन होने से होता है क्या, बेसिकली हम जो भी डेटाबेस के अंदर एंट्री करते हैं, चाहे वो इंसर्ट से करें, अपडेट से या डिलीट से, वो सारी एंट्रीज जो है परमानेंटली सेव हो जाती हैं। और क्या हो अगर हम ऑटो commit की वैल्यू को ऑफ कर दें। देखिए अगर हम इसकी वैल्यू को ऑफ कर देते हैं तो उसके बाद अगर हम कोई भी एंट्री करते हैं, जैसे इंसर्ट की, अपडेट की या डिलीट की, तो वो टेम्परेरीली सेव होता है, उसको बाद में हटाया भी जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको MySQL course में एक टॉपिक कराया था commit एंड रोल बैक्स, तो वहां पे जो हमारी कमांड थी रोल बैक, तो हम यहाँ पर रोल बैक कमांड को यूज करके जो भी हमने लास्ट में चेंजेस किए हैं, चाहे वो इंसर्ट कमांड से, अपडेट से या डिलीट से, उसको हम रिवर्ट कर सकते हैं। तो हम बेसिकली ऐसा करते क्यों हैं, मान लीजिए अगर हमने कोई भी डाटा एंट्री जो है गलती से अपडेट कर दी है, इंसर्ट कर दी है या डिलीट कर दी है, तो उसके बाद हम उसे रोल बैक करके अपने चेंजेस को रिवर्ट कर सकते हैं। मतलब कि जो हमने अभी इंसर्ट की है वैल्यू नई वाली, उसको हटा सकते हैं अपने डेटाबेस से। तो यहाँ पर मेन गौर करने वाली बात ये है कि जो भी अगर हमने जब भी रोल बैक चलाना है तो उसके लिए हमारे को ऑटो commit की वैल्यू को ऑफ करना है। तो इसी वैल्यू को ऑफ करने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक फीचर आता है php के अंदर जिसे हम बोलते हैं transaction. Transaction की हेल्प से हम बेसिकली कर क्या सकते हैं, हम ऑटो commit फीचर को ऑफ कर सकते हैं। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये transaction का यूज हम PDO के अंदर यूज क्यों करते हैं और कब कब हमारे को इसकी ज़रूरत होती है। देखिए मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक ट्राई कैच का फंक्शन बनाया और इसके अंदर एक कनेक्शन बना लिया। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कौन नाम का एक कनेक्शन है PDO का। अब बेसिकली मैं करना क्या चाहता हूँ, मैं यहाँ पर दो सीक्वल की कमांड्स को रन करना चाहता हूँ, एक तो इंसर्ट की कमांड को और एक अपडेट की कमांड को। तो जैसा कि हमने पिछली चार वीडियोस में देखा है कि कोई भी सीक्वल की कमांड को रन करने के लिए हमारे पास PDO के अंदर तीन अलग-अलग मेथड्स आते हैं। एक है प्रिपेयर मेथड, एक है क्वेरी मेथड और एक है एग्जिट मेथड। तो वो मेथड्स तो प्रॉपरली मैं यहाँ नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये कोड जो कॉम्प्लिकेटेड हो जाए। तो यहाँ पर मैंने सिंपली लिख दी इंसर्ट कमांड और अपडेट कमांड। तो देखिए एक बार मैं इंसर्ट कमांड चलाना चाहता हूँ और उसके बाद एक अपडेट कमांड।
अब यहाँ पे हम एक सिनेरियो लेके चलते हैं। मान लीजिए हमारी जो इंसर्ट कमांड है वो तो सक्सेसफुली डाटा को इंसर्ट कर देती है और उसके बाद हमारी चलती है अपडेट कमांड। तो अपडेट कमांड के अंदर कोई एरर आ जाता है। अब एरर आने के कई रीज़न हो सकते हैं। हो सकता है हमारी अपडेट कमांड ही प्रॉपर सही ना लिखी हुई हो, या हो सकता है हमारा डाटाबेस रिस्पॉन्ड ना कर रहा हो, या फिर हमारा सर्वर रिस्पॉन्ड ना कर रहा हो। कुछ भी एरर हो सकती है, लेकिन हमारी यहाँ पर पहली वाली कमांड चल चुकी है इंसर्ट वाली। मगर मैं एक्चुअल में क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ अगर कमांड चलें तो दोनों ही चलें, इंसर्ट और अपडेट, वरना एक भी ना चले। मगर हमारे केस में क्या हुआ, इंसर्ट कमांड तो चल चुकी है मगर अपडेट कमांड नहीं चली है। तो मैं चाहता हूँ जो भी हमने यहाँ पर डाटा इंसर्ट किया है वो भी रिवर्ट हो जाए, मतलब कि वो भी डाटाबेस से हट जाए। तो उसके लिए हमारे को यहाँ पे डाटाबेस का ऑटो commit फीचर को ऑफ करना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पर PDO के अंदर एक मेथड आता है बिगिन transaction. इसकी हेल्प से होगा क्या, बेसिकली हमने देखी यहाँ पर बिगिन transaction लिख दिया कॉन ऑब्जेक्ट की हेल्प से, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो हमारा ऑटो commit फीचर है वो ऑफ हो जाएगा। और उसके बाद हमने जैसे यहाँ पर दोनों कमांड चलाई, अगर एक भी कमांड के अंदर एरर आ जाता है, मान लीजिए इंसर्ट कमांड प्रॉपरली चल चुकी है मगर अपडेट कमांड नहीं चली है, तो यहाँ पर हमारा कैच फंक्शन चल जाएगा एरर के केस में। और वहां पर हम क्या करेंगे, हम सारे डाटा को रोल बैक कर देंगे। यहाँ पे हमारे पास एक स्पेशल मेथड आता है रोल बैक, जिसकी हेल्प से जो भी हमने लास्ट में एंट्री करी है डाटाबेस के अंदर, बेशक वो इंसर्ट की है, अपडेट की है या डिलीट की है, वो रोल बैक हो जाएगी, उसका सारा काम रिवर्ट हो जाएगा। और मान लीजिए अगर हमारी ये दोनों कमांड जो है इंसर्ट और अपडेट, ये सक्सेसफुली रन हो जाती हैं, तो उस केस में हम सारे काम को commit कर सकते हैं। तो commit बेसिकली करता क्या है, यहाँ पर हमारे ऑटो commit फीचर को ऑन कर देता है और जितने भी हमने लास्ट में डाटाबेस के अंदर चेंजेस किए हैं, जैसे इंसर्ट किया है और अपडेट किया है, उसको परमानेंटली सेव कर देता है। तो यहाँ पे जो मैंने अभी आपको एग्जांपल दिखाया है वो एक इंसर्ट कमांड का है और एक दूसरा अपडेट कमांड का है। तो यहाँ पे कोई कंपलसरी नहीं है कि इंसर्ट के साथ आपको अपडेट ही चलाना है। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि दो इंसर्ट कमांड हो या तीन इंसर्ट कमांड हो, या फिर इंसर्ट के बाद डिलीट हो रहा हो या अपडेट के बाद डिलीट कमांड चल रही हो। कहने का मतलब है कि अगर मल्टीपल आपको सीक्वल की कमांड्स एक साथ चलानी है और अगर उनमें से एक भी नहीं चलती तो आप चाहते हैं कि सारा का सारा काम रोल बैक हो जाए, तो आपको तीन मेथड्स का यूज़ करना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमें transaction को ऑन करना है, उसके लिए हम यहाँ पे मेथड यूज़ करेंगे बिगिन transaction. उसके बाद अगर हमारा किसी भी कमांड में एरर आ जाती है तो हम सारे काम को रोल बैक कर देंगे रोल बैक मेथड की हेल्प से। और अगर हमारा सारा काम जो है वो सक्सेसफुली अपडेट हो जाता है, मतलब कि इंसर्ट, अपडेट या डिलीट की जो भी हमने कमांड्स लिखी हैं वो सक्सेसफुली अगर रन हो जाती हैं, तो हम डाटाबेस को commit कर देंगे। commit करने से होगा क्या, हमारा ऑटो commit फीचर ऑन हो जाएगा और सारा काम जो हमने अभी भी किया है वो परमानेंटली सेव हो जाएगा डाटाबेस के अंदर। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि इन transaction को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपनी एप्लीकेशन ओपन कर ली जिसका नाम है PHP my admin, और इस वीडियो के अंदर जो हम डाटाबेस यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है टेस्टिंग। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर बेसिकली दो टेबल्स हैं, एक है स्टूडेंट्स जो यहाँ पे आपके सामने ओपन भी है जिसके अंदर चार कॉलम्स हैं, आईडी, स्टूडेंट नेम, सिटी और डीओबी। डीओबी मतलब डेट ऑफ बर्थ।
और इसके अंदर 12 रिकॉर्ड्स भी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। इस वाले टेबल के अंदर मैं करने क्या वाला हूँ, यहाँ पर मैं एक नया डाटा को इंसर्ट करूंगा और इसी के साथ मैं यहाँ पर एक अपडेट की कमांड भी चलाऊंगा जो मेरे को दूसरे टेबल के लिए चलानी है। ये देखिए सिटी टेबल के लिए इसमें क्या हो रहा है, इसमें सारे सिटी के नेम आ रहे हैं। तो जब भी कोई नया रिकॉर्ड आता है, जैसे मान लीजिए एक नया रिकॉर्ड आया दिल्ली के लिए, तो यहाँ पर इंक्रीमेंट हो जाएगा स्टूडेंट्स का। मतलब कि देखिए आप यहाँ पर एक हमने कॉलम बनाया हुआ सी स्टूडेंट्स, मतलब कि सिटी स्टूडेंट्स। तो दिल्ली के टोटल चार स्टूडेंट्स हैं, अगर एक नया रिकॉर्ड आया तो यहाँ पर हो जाएंगे फाइव, मतलब कि वन का इंक्रीमेंट होने वाला है। तो हम बेसिकली दो कमांड्स को लगाने वाले हैं। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए मैंने अपना वेब एडिटर ओपन कर लिया और यहाँ पर मैंने एक फाइल बनाई है जिसका नाम है P D O hyphen transaction dot P H P. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ट्राई कैच का एक मेथड यूज़ किया है जिसके अंदर यहाँ पर मैंने एक कनेक्शन बनाया है, जैसा कि हमने पिछली तीन वीडियोस में भी बना चुके हैं। और अगर इसमें कोई एरर आएगी तो उसके लिए मैंने यहाँ पर अपना कैच मेथड को यूज़ किया है और इसके अंदर यहाँ पर मैं गेट मैसेज से मैसेज को शो करने वाला हूँ, मतलब कि एरर के मैसेज को। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले अपनी पहली सीक्वल कमांड को चलाता हूँ। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पर पहला एक वेरिएबल ले रहा हूँ सीक्वल वन, और इसके अंदर मैं प्रिपेयर मेथड को यूज़ करके अपनी इंसर्ट कमांड को चलाऊंगा। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ कॉन, फिर उसके बाद प्रिपेयर मेथड। ये वही मेथड है जो हमने अपनी पिछली चार वीडियोज़ में यूज़ भी किया है, पीडीओ की वीडियोज़ में। और यहाँ पर मैं अपनी कमांड लिख लेता हूँ insert into table name, table का नेम है स्टूडेंट्स। उसके बाद मैं यहाँ पर कॉलम्स के नेम देता हूँ। तो देखिए एक तो हमने स्टूडेंट का नेम डलवाना है, तो उसका कॉलम का नेम है स्टूडेंट अंडरस्कोर नेम। उसके बाद एक कॉलम है सिटी और एक कॉलम है डीओबी, मतलब कि डेट ऑफ बर्थ। फिर यहाँ पर वेरिएबल ले लेता हूँ वैल्यूज़, और यहाँ पर मैं प्लेस होल्डर डाल देता हूँ क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क और क्वेश्चन मार्क, क्योंकि मेरे को तीन वैल्यूज डलवानी है। तो ये हमारी होगी पहली कमांड इंसर्ट के लिए। इसी तरह मैं यहाँ पर इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं वेरिएबल का नेम चेंज कर देता हूँ सीक्वल टू, और यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, एक दूसरी सीक्वल की कमांड चलाऊंगा अपडेट, अपडेट, फिर उसके बाद टेबल का नेम, टेबल का नेम है सिटी, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया। और यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, वैल्यू सेट करने वाला हूँ एक कॉलम की जिसका नाम है सी स्टूडेंट्स। सी स्टूडेंट्स में जो ऑलरेडी वैल्यू एग्जिस्टिंग वैल्यू आ रही है उसमें मेरे को जस्ट एक का इंक्रीमेंट करना है, मतलब कि प्लस वन का। तो उसके लिए मैं दोबारा से लिख लेता हूँ सी स्टूडेंट्स प्लस वन। ये देखिए मतलब कि जो भी इस कॉलम के अंदर एग्जिस्टिंग वैल्यू होगी उसमें प्लस वन हो जाएगा। और यहाँ पर मेरे को अपना वेयर क्लॉज भी लगाना है, वेयर, और यहाँ पर सिटी के नेम के लिए मैंने एक कॉलम लिया हुआ है जिसका नाम है सी नेम, और इसकी वैल्यू कौन सी है उसके लिए भी यहाँ पर मैं प्लेस होल्डर दे देता हूँ। ये देखिए अब इन दोनों जो कॉलम्स के अंदर मैंने प्लेस होल्डर दिए हैं उनकी वैल्यू को बाइंड करने के लिए और इस सीक्वल कमांड को रन करने के लिए मैं php का मेथड यूज़ करूँगा एग्जीक्यूट। तो देखिए सबसे पहली कमांड है सीक्वल वन, उसके लिए मैंने यहाँ पर एग्जीक्यूट कमांड लिख ली।
और यहाँ पर क्या करता हूँ, बेसिकली एरे ले लेता हूँ जिसके अंदर मैं इन तीनों की वैल्यू डालूंगा, स्टूडेंट नेम, सिटी और डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पर मैं एक डमी नेम ले रहा हूँ जैसे मदन कुमार, ये देखिए। और इसी के साथ मैं इसके लिए एक सिटी भी ले लेता हूँ जैसे गोवा। और लास्ट में मैं इसके लिए इसका डेट ऑफ बर्थ भी डिफाइन कर देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ ले लिया ज़ीरो नाइन ज़ीरो एट और ईयर ले लेता हूँ नाइनटीन नाइन्टी फाइव। आप रिकॉर्ड्स कुछ भी ले सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही मैं इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। अपनी दूसरी कमांड के लिए भी मैं यहाँ पर अपने जो ये मैंने प्लेस होल्डर दिया है इसकी वैल्यू को बाइंड कर देता हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही वैल्यू है और वो है बेसिकली सिटी का नेम। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ गोवा, मतलब कि जहाँ पर भी गोवा आएगा वहाँ पर जो गोवा की एग्जिस्टिंग वैल्यू होगी, जितने भी स्टूडेंट्स आ रहे होंगे उसमें प्लस वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो नया स्टूडेंट का रिकॉर्ड है वो भी गोवा से ही है। और अगर इन दोनों कमांड्स में से कोई भी एक कमांड नहीं चलती, मान लीजिए इंसर्ट की सक्सेसफुली चल गई और अपडेट की नहीं चली अगर, तो मैं चाहता हूँ यहाँ पर रोल बैक हो जाए। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर मैसेज से पहले मैं सारे काम को रोल बैक कर दूंगा। तो उसके लिए मैं अपना ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ कॉन, और यहाँ पे मेथड का नाम है रोल बैक। ये जितना भी हमने काम किया होगा लेटेस्ट काम, उसको रिवर्ट कर देगा। मतलब कि अगर इंसर्ट हो गया अगर डाटाबेस के अंदर नई एंट्री, तो वो हट जाएगी। और अगर मेरी ये दोनों कमांड चल जाती हैं तो उसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि सारा डाटा commit हो जाए। commit मतलब परमानेंट सेव हो जाए। तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे कमांड आती है जिसको हम कहते हैं commit. ये देखिए, अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर यहाँ पर किसी भी कमांड में एरर आएगा तो ये अपने आप कैच मेथड के अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको ट्राई कैच की फर्स्ट वीडियो के अंदर बताया था कि अगर कैच मेथड के अंदर आपको कोई भी अपना मैसेज को भेजना है तो उसके लिए हम यहाँ पर थ्रो नाम का एक मेथड यूज़ करते हैं जिसके अंदर हम एक्सेप्शन को थ्रो करते हैं। तो वो हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इस सारी कमांड को एक इफ स्टेटमेंट के अंदर डाल देता हूँ। तो देखिए मैं उसको कैसे डालता हूँ। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ इफ़, और यहाँ पर पहले लगाता हूँ नॉट, मतलब कि अगर ये वाली कमांड नहीं चलती, कौन सी सीक्वल वन की एग्जीक्यूट कमांड अगर नहीं चलती, मतलब कि जो हमने इसके अंदर इंसर्ट की कमांड चलाई है, तब ये इस इफ़ कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं एक नया एक्सेप्शन को थ्रो कर दूंगा। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ कैसे करते हैं, थ्रो न्यू एक्सेप्शन, ये देखिए। और यहाँ से मैं अपना कोई भी एक मैसेज सेंड कर सकता हूँ। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर अपना एक मैसेज सेंड कर देता हूँ, सीक्वल वन फील्ड। आप मैसेज कोई भी दे सकते हैं, मैं जस्ट आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ। बिल्कुल ऐसी यही जैसे मैंने if statement बनाई है सीक्वल वन के लिए, सीक्वल टू के लिए भी बना लेता हूँ। और यहाँ पर जो ये मेरा एग्जीक्यूट कमांड है इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगा।
तो देखिए मैं यहाँ पर पूरी इसको रिप्लेस कर देता हूँ, ये देखिए, और यहाँ पर मैसेज चेंज कर देता हूँ सीक्वल टू। इसका मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए सबसे पहली वाली कमांड चलेगी, यहाँ पर एग्जीक्यूट चलाएगी, और अगर इस वाली कमांड में कोई एरर आ जाता है तो हमारा एग्जाम्पशन थ्रो हो जाएगा और यहाँ पर सारा काम रोल बैक हो जाएगा और मैसेज आ जाएगा, यही वाला जो हमने यहाँ से सेंड किया है। और अगर इंसर्ट कमांड तो प्रॉपर चल जाती है, अपडेट कमांड यहाँ पर आके फेल हो जाती है, जैसे कि हमने लिखा नॉट, तब यहाँ पर दोबारा से एग्जेम्पशन थ्रो हो जाएगा और वो होगा सीक्वल टू के लिए, तो यहाँ पे मैसेज आ जाएगा सीक्वल टू फेल्ड। और इंसर्ट का अगर कोई कमांड जो भी हमने डाटाबेस के अंदर नई एंट्री करके किया है वो भी सारा रोल बैक हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी मैं फाइल को सेव करता हूँ और आपको एक बार चेक कराता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर आया और फाइल को रिफ्रेश किया, यहाँ पर एक एरर आ चुकी है, आप देख रहे हैं ये मैसेज यहाँ पे आ रहा है there is no active transaction, मतलब कि हमने कोई transaction को यहाँ पे, ओ एक गड़बड़ हुई है, यहाँ पे हमने कोई transaction तो बिगिन ही नहीं की है, तो यहाँ पे हमने मेथड नहीं यूज़ किया जिसका नाम था बिगिन transaction. मैं आपको उसको भी यूज़ करके दिखा देता हूँ। उसको सबसे पहले ही हमने यहाँ पर यूज़ करना है, तभी हमारा ऑटो commit फीचर ऑफ होगा। तो उसको हम ऐसे लिखेंगे बिगिन transaction, ये देखिए। तो सबसे पहले हमने transaction को ऑन किया, ये क्या करेगा ऑटो commit फीचर को ऑफ कर देगा। उसके बाद अगर इसमें किसी में भी एरर आएगी तो हमारा एक्सेप्शन थ्रो हो जाएगा और यहाँ पर हमारा सारा काम रोल बैक हो जाएगा। रोल बैक तब तक वर्क नहीं करेगा जब तक आपने इसको transaction को ऑन नहीं किया। तो यहाँ पे मैंने दोबारा से फाइल को सेव करता हूँ और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। अब देखिए यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया। अब इसके बाद मैं आपको डाटाबेस के अंदर चेक कराता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और मैंने पेज को रिफ्रेश कर चुका हूँ और यहाँ पर देखिए एक नया रिकॉर्ड आ चुका है, मदन कुमार, सिटी है गोवा। और यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पर दो बार मदन कुमार यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है, आप देख रहे हैं। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारा जो हमने पहली बार ये नहीं लगाया था बिगिन transaction नाम का मेथड, तब भी हमारी ये वाली कमांड चल गई थी। तो इसका मतलब अब हमारे पास गोवा के अंदर कितने रिकॉर्ड्स हो चुके हैं, पहला यहाँ पे वन टू थ्री और फोर। मैं आपको दूसरे टेबल के अंदर चेक कराता हूँ, सिटी नाम के टेबल के अंदर। ये देखिए यहाँ पर भी एंट्री होगी है फोर। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक नया रिकॉर्ड ऐड करता हूँ। इसमें मैं यहाँ पर नाम चेंज कर देता हूँ, जैसे यहाँ पर लिख देता हूँ साजन कुमार, और ये भी गोवा से ही है और इसका birth date of birth change नहीं करता हूँ। और यहाँ पर क्या करता हूँ, अपनी जो ये सेकंड कमांड है अपडेट वाली, यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए कॉलम के नेम के आगे लिख देता हूँ वन। अब इसके अंदर एक एरर आ जाएगी, मगर उससे पहले हमारा इंसर्ट कमांड चल जाएगी, और जब ये वाली एरर आएगी तो अब हमारा सारा काम रोल बैक हो जाएगा जो इंसर्ट कमांड ने किया होगा। तो भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया।
और यहाँ पर आया, मैंने फाइल को रिफ्रेश किया, ये देखिए यहाँ पर मैसेज भी आ चुका है सीक्वल टू फील्ड। मैं अभी आपको डाटाबेस के अंदर चेक कराता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसी टेबल को चेक करा देता हूँ, सिटी को। अभी भी ये फोर वैल्यू है और यहाँ पर अभी भी फोर ही है, क्योंकि हमने यहाँ पर अपडेट कमांड के अंदर एरर डाल दी है। और यहाँ पर अब मैं स्टूडेंट्स वाला टेबल चेक कराता हूँ, तो आप देखिए यहाँ पर भी कोई नई एंट्री नहीं आई है। जो साजन कुमार की एंट्री थी वो यहाँ पर नहीं आई है, क्योंकि हमने यहाँ पर लगा दिया है रोल बैक। रोल बैक ने क्या किया, जो भी लास्ट एंट्री थी यहाँ पर उसको रिमूव कर दिया। तो यही होता है हमारा transaction का काम। वो क्या करता है, टेम्परेरीली हमारे ऑटो commit फीचर को ऑफ कर देता है। इसके बाद जो भी हमने काम किया होता है हम उसको दोबारा से रोल बैक कर सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर किया। और अगर सारा कुछ ठीक है तो हम उसको हम commit कर देते हैं। तो देखिए अगर मैं इसकी कमांड को यहाँ से ठीक कर देता हूँ और फाइल को सेव करके दोबारा चेक कराता हूँ, अब जो ये नई एंट्री है साजन कुमार की, ये प्रॉपरली सेव हो जाएगी और गोवा में वैल्यू सेट हो जाएगी फाइव। तो देखिए मैं यहाँ पर आया, मैंने फाइल को रिफ्रेश किया और देखिए अब यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है। अब मैं यहाँ पर आता हूँ, अपने स्टूडेंट्स वाले टेबल में इसको रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ देखिए एक नई एंट्री आ चुकी है सोलह नंबर पे, साजन कुमार। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर 14 के बाद सीधा 16 ही क्यों आया? ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि 15 की एंट्री एक बार आ चुकी थी, मगर उसको हमने रोल बैक जब किया तो वो रिमूव होगी। तो जैसे आपको ऑलरेडी मालूम ही होगा कि जब भी हम इसके अंदर डाटाबेस के अंदर किसी भी रो को रिमूव कर देते हैं तो उसके बाद जो नई एंट्री आती है वो रिमूव होने वाले सीरियल नंबर के बाद वाली एंट्री होती है। तो 15 रिमूव हुआ तो उसके बाद एंट्री आई 16 की। और इसी तरह मैं यहाँ पर सिटी नाम के टेबल को भी चेक करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर गोवा में वैल्यू सेट हो गई है फाइव, आप देख रहे हैं। इसका मतलब अब गोवा के अंदर टोटल फाइव स्टूडेंट्स हैं। अब इसके बाद मैं आपको एक चीज़ नई दिखाता हूँ। देखिए अगर जैसे कि अभी हमने यहाँ पर क्या किया था, दोनों क्वेरीज को रन करने के लिए अपना एग्जीक्यूट फंक्शन रन किया है, तो हर बार हमारे को दोबारा दोबारा से ये लिखना पड़ रहा है throw new exception, throw new exception. तो मैं चाहता हूँ कि जो भी एक्सेप्शन है वो अपने आप ही कॉल हो जाए और ये मेथड भी अपने आप कॉल हो जाए कैच फंक्शन का, और मेरे को ये भी ना यूज़ करना पड़े थ्रो न्यू एक्सेप्शन। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर PHP के अंदर एक मेथड आता है PDO के लिए जिसे हम कहते हैं सेट एट्रीब्यूट। उसके अंदर हम बेसिकली अलग-अलग एट्रीब्यूट सेट कर सकते हैं। मतलब कि जब भी एरर आएगा तो वो एरर जो है उसका एक्सेप्शन अपने आप थ्रो हो जाए ऑटोमेटिकली, या हम अपने आप मैनुअली करें जैसे हम यहाँ पर कर रहे हैं। उसके अंदर कुछ और भी फीचर्स होते हैं। आइए एक बार मैं आपको PHP की Official Website पर उसको दिखा देता हूँ।
देखिए मैंने यहाँ पर थर्ड टैब के अंदर एक वेबसाइट ओपन की हुई है, ये php की Official Website है जिसका नाम है P H P dot net. और यहाँ पर मैंने एक टॉपिक ओपन किया हुआ है सेट एट्रीब्यूट। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सिंटेक्स है। इसके अंदर बेसिकली दो वैल्यूज आती हैं। सबसे पहला होता है कौन सा एट्रीब्यूट सेट करना है, फिर कोमा देके उसकी वैल्यू क्या देनी है। इस पेज का यूआरएल जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से जाके आप खुद भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर अलग-अलग एट्रीब्यूट होते हैं। देखिए जैसे पहला एट्रीब्यूट है और इस, ये उसकी तीन वैल्यूज़ हैं। ये वैल्यूज़ जो हैं बेसिकली और, और जो ये एट्रीब्यूट है ये किसी काम का नहीं है बेसिकली। यह है कि हमने अगर जब भी कॉलम की वैल्यू को रिट्रीव करना है तो कॉलम के नेम को लोअर केस में रखना है या अपर केस में। मेन जो हमारा यूज़ होता है वो होता है एरर मोड के लिए। ये एक एट्रीब्यूट का नाम है जिसका नाम है A T T R error mode. मतलब कि जब भी हमारे पास एरर आएगा तो उसको हम कैसे शो करना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीन तरीके के मोड आते हैं। एक है एरर मोड साइलेंट, एक साइलेंट मोड है जो जस्ट हमारे को यहाँ पे सिर्फ एरर का कोड रिटर्न करता है, और एक है एरर मोड वार्निंग जो सिर्फ हमारे को वार्निंग देता है मगर आगे का सारा काम कर देता है, और एक है जो मेन काम का है वो है एरर मोड एक्सेप्शन, ये अपने आप एक्सेप्शन को थ्रो कर देता है। तो इसी को हम यूज़ करने वाले हैं। इसके अलावा भी सेट एट्रीब्यूट में कुछ अलग-अलग फीचर्स हैं जो मुझे कुछ खास काम के नहीं लगते, सिर्फ एक लास्ट वाले को छोड़ के, जिसमें हम फैच मोड भी पहले से ही बता सकते हैं। ये भी मैं अभी आपको यूज़ करके दिखा दूंगा कैसे करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ क्या करता हूँ, अपने एट्रीब्यूट को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आकर जहाँ पर भी हमारा ये बिगिन transaction शुरू हो रहा है इससे पहले ही मैं अपना एट्रीब्यूट सेट कर देता हूँ। तो उसके लिए देखिए मुझे क्या करना है, सबसे पहले मेरे को ऑब्जेक्ट का नाम लेना कौन, फिर उसके बाद अपना मेथड यूज़ करना है जिसका नाम है सेट एट्रीब्यूट। और जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि सेट एट्रीब्यूट के अंदर दो वैल्यूज़ होती हैं। सबसे पहली होती है एट्रीब्यूट कौन सा है, तो हमारा एट्रीब्यूट है एरर मोड, और इसके बाद इसकी वैल्यू कोमा देके, तो उसको भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। तो हम एक्सेप्शन थ्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं इसी वैल्यू को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और यहाँ पर आके इसे पेस्ट। ये देखिए अब जब मैंने इसको यूज़ कर लिया तो हमारे को यहाँ पर ये मैनुअली देने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसको रिमूव कर देता हूँ यहाँ से और इसको भी, और ना ही इसको इफ़ कंडीशन लगाने की ज़रूरत है। तो यहाँ से मैं इसको यहाँ से रिमूव करके कट करके बेसिकली यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर सेमी कॉलन बिल्कुल ऐसे ही सीक्वल टू के लिए भी कर देता हूँ और ये इफ़ कंडीशन को भी मैं रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए अब देखिए कोड कितना सिंपल हो चुका है। अब पहले हमारी प्रिपेयर स्टेटमेंट यहाँ पर मैंने इसको पास कर दिया, यहाँ पर मैंने एग्जीक्यूट किया। अगर किसी भी स्टेटमेंट के अंदर एरर आएगा तो ऑटोमेटिकली हमारा जो एक्सेप्शन है वो यहाँ से थ्रो हो जाएगा। यहाँ सेमी कॉलन नहीं लगाया, और जो भी एक्सेप्शन का मैसेज होगा, जो php का अपना मैसेज होगा, वो ही हमारे को यहाँ पे देख सकते हैं हम। उससे पहले हमारा सारा काम रोल बैक भी हो जाएगा। तो इसको प्रॉपर देखने के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सेकंड वाली हमारी कमांड के अंदर कुछ एरर डाल देता हूँ। देखिए जैसे कॉलम का नेम चेंज कर देता हूँ सी स्टूडेंट्स वन। अभी इस नाम का तो कोई कॉलम है नहीं है, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर एरर आ चुकी है, वो कह रहा है अननोन कॉलम, इस नाम का कोई भी कॉलम नहीं है। तो ये php का अपना मैसेज आ रहा है। इसके लिए हमने ऑलरेडी मैंने यहाँ पर मेथड यूज़ किया गेट मैसेज, तो जो भी एक्सेप्शन ने यहाँ से थ्रो किया है ये वही वाला मैसेज है। अब मैं आपको एक बार डाटाबेस में भी चेक करा देता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर सबसे पहले मैं स्टूडेंट्स टेबल के अंदर आता हूँ। तो देखिए यहाँ पर अब साजन कुमार की एक पहले से एंट्री आ रही थी तो दूसरी आ जानी चाहिए थी, अब वो एंट्री नहीं आई है। और इसी तरह जो हमारा सिटी नाम का टेबल है उसमें तो कोई एंट्री आएगी ही नहीं क्योंकि उसमें ऑलरेडी एक एरर है। देखिए ऑलरेडी फाइव ही दिखा रहा है। तो हमारा जो एक्सेप्शन है बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है। अगर देखिए मैं इसको ठीक कर देता हूँ और यहाँ पर दोबारा अगर रन करूँगा तो साजन कुमार की एक दूसरी एंट्री भी आ जाएगी और गोवा की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया, मैंने फाइल को रिफ़्रेश किया, देखिए यहाँ पर कोई एरर नहीं है। मैं यहाँ पर गया, इस पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए यहाँ पर गोवा में आ गया सिक्स, मतलब कि अब गोवा के छः स्टूडेंट्स हो चुके हैं। और स्टूडेंट्स नाम का टेबल चेक कराता हूँ, ये देखिए साजन कुमार की एक एंट्री और हो चुकी है और वो हुई है एटीन नंबर पे, मतलब कि सेवनटीन में भी एक बार एंट्री हुई थी मगर उसको रोल बैक की वजह से डिलीट कर दिया गया। उसके बाद जो एंट्री हुई है वो हुई है एटीन नंबर पे। तो आप देख रहे हैं इस तरह से भी हम यहाँ पर एक्सेप्शन को थ्रो कर सकते हैं। और अगर हम मल्टीपल यहाँ पर जैसे हमने एट्रीब्यूट सेट किए ये वाला एरर मोड का, अगर हम मल्टीपल एट्रीब्यूट सेट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे को ये सेट एट्रीब्यूट मेथड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ, उसका नाम मैं जैसे कुछ भी रख देता हूँ, जैसे ऑप्शंस, और उसके अंदर बेसिकली ये मेरे को राउंड ब्रेसेस नहीं लेनी है, यहाँ पर लेनी है स्क्वेयर ब्रेसेस क्योंकि मैं एरे बनाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास एरे की ये वाली की हो जाएगी और ये उसकी वैल्यू। तो वैल्यू को हम is equal to greater than के साइन के साथ दिखाते हैं। ये देखिए मतलब कि ये जो वैल्यू है ये इस वाले एट्रीब्यूट की वैल्यू है। इसी तरह मैं इस, इसी एरे के अंदर मल्टीपल वैल्यूज़ भी स्टोर करा सकता हूँ। मैं आपको करा के दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने कोमा डाला और मैं नेक्स्ट लाइन में आ जाता हूँ और यहीं पर मैं आ गया दोबारा से सेट एट्रीब्यूट वाले टेबल में, पेज में एक्चुअल में। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ये देखिए ये मेरा एक मोड है फैच मोड। बेसिकली मैंने कोई सिलेक्ट की कमांड लगा नहीं रखी, अगर मैंने लगा रखी तो मैं इसी वाले मोड को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर इसकी वैल्यू को पास कर दूंगा। और मैं चाहता हूँ जब भी डाटा फैच होके आए तो वो एसोसिएटिव एरे हो, तो उसके लिए मैं यहाँ पर वही वाली वैल्यू पास कर दूंगा जो मैंने आपको पिछली वीडियोस में सिखाई भी थी, जिसको हम कहते हैं PDO colon colon fetch assoc, fetch underscore assoc, मतलब कि जो भी नई वैल्यू रिट्रीव होके आ रही है वो एसोसिएटिव एरे में हो। और इस ऑप्शंस को हमें पास कहाँ करना है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसको हमें पास करना है इस कनेक्शन में। तो यहाँ पर मैं कोमा देके इसे यहाँ पर पास कर देता हूँ। तो ये जो ऑप्शंस वाला हमारी पूरी लाइन है इसको हमें कौन से पहले ही डालना पड़ेगा, कुछ इस तरीके से।
ये देखिए, तो सबसे पहले हमारे यहाँ पर ये ऑप्शन मैंने पास करी है, ये वाली कि एरर जब भी आए तो उसके लिए एक्सेप्शन थ्रो हो जाए ऑटोमेटिकली। उसके बाद मैंने यहाँ पर अगर कोई भी डाटा फैच होके आ रहा है तो एसोसिएटिव एरे हो, और ये सारी ऑप्शंस जो है मैंने यहाँ पे पास कर दी हैं अपने पीडीओ जब मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। और इसके बाद जो हमारा रेगुलर पूरा कोड है वो वैसे ही चलेगा। हम पहले transaction को ऑन करेंगे, फिर कमांड्स को चलाएंगे। अगर कोई एरर आ जाती है तो सारा काम रोल बैक हो जाएगा कैच मेथड के अंदर, और अगर सारा काम चल जाता है तो यहाँ पर हमारा commit method चल जाएगा। और commit के बाद भी मैं यहाँ पर कोई प्रॉपर मैसेज भी शो कर सकता हूँ। देखिए, जैसे मैं यहाँ पे इको लिख के यहाँ पे लिख देता हूँ ऑल डाटा सेव्ड। आप मैसेज कुछ भी लिख सकते हैं। ये मैसेज तभी शो होगा जब यहाँ तक हमारे कोड की लाइन पहुँच जाएगी, मतलब कि commit तक। अगर बीच में कहीं पर भी एरर आ जाएगा तो तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कैच मेथड के अंदर चला जाएगा। और यहाँ पर भी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर भी मैं कुछ चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे जैसे लिख देता हूँ सलीम खान, और यहाँ पर सिटी भी चेंज कर देता हूँ जैसे दिल्ली, डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं करता, और यहाँ पर भी लिख देता हूँ दिल्ली। ये देखिए, तो एक सलीम खान नाम का एक नया स्टूडेंट ऐड कर रहे हैं जो दिल्ली से है, तो दिल्ली में एक एंट्री प्लस हो जाएगी सिटी टेबल के अंदर। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर फाइल को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ पर आ गया ऑल डाटा सेव। और मैं यहाँ पर आपको डाटाबेस में भी चेक करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर एक नए स्टूडेंट की एंट्री हो गई है सलीम खान, और मैं सिटी में भी चेक करा देता हूँ। तो देखिए सिटी में यहाँ पर जहाँ पे दिल्ली आ रहा है वहाँ पे आ गया फाइव, तो टोटल फाइव रिकॉर्ड्स हो चुके हैं। मैं एक बार आपको यहाँ पे भी चेक करा देता हूँ। ये देखिए सबसे पहला स्टूडेंट वन टू थ्री फोर और लास्ट में फाइव, मतलब कि टोटल फाइव स्टूडेंट्स हो चुके हैं। तो इस तरह भी हम यहाँ पर अपना पीडीओ को transaction के साथ यूज़ कर सकते हैं। हमारा कोड भी यहाँ छोटा हो जाएगा क्योंकि हम यहाँ पर सेट एट्रीब्यूट को यूज़ कर रहे हैं, और इस ऑप्शन को मैंने यहाँ पे पास कर दिया था स्टार्टिंग में ही, और इस तरह हमने यहाँ पे एक अपना कोड कर लिया। होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.